हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने इस यूटूब चैनल गब्या क्लास में आज हम थॉन डाइक के सीखने के सिधान्त के बारे में जानेंगे जो लोग अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं वो इस चैनल को सस्क्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाईए और अपने दोस्तों के साथ इसको सेर कीजिए ये आपको सीटेट, बीटेट अस्टेट सभी जगा ये आपको एडाईज होता है या जो डीएलेट कर रहे हैं या बीट कर रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत ही महत्पोर्ण है तो ठाण डाइट के सीखने के नियम पहला है प्रभाव का नियम पहला है प्रभाव का नियम प्रभाव का नियम कहने का सेंस है कि आप पर जो सीखने का प्रभाव पड़ता है आप पर जो सकारात्मक प्रभाव पड़ता है तो आप सकारात्मक दिशा की और अग्रसर होते हैं पर अगर इसका नकारात्मक प्रभाव परता है तो आप ये इसके लिए नकारात्मक के तरफ अग्रसर होते हैं दूसरा है आपका ततपरता का सिध्धान्त ततपर्ता का सिध्धान कहने का तादपर्य है अगर आप किसी चीज में तयारी में लगे हैं तो मानली जी एक बार आपका नहीं हुआ तो फिर आपने फॉर्म भढ़ा दुबारा नहीं हुआ तो दुबारा फॉर्म भढ़े मतलब ये जब तक आप उसको पा नहीं लेते हैं तब तक उसकाम के लिए आप ततपड़ हैं और बार बार इस चीज को repeat कर रहे हैं तो lastly क्या होता है आप इसकाम के लिए ततपड़ हैं इसलिए आप उस चीज को बार बार कर रहे हैं बार-बार आप उसको एक्जाम दे रहे हैं, बार-बार उस चीज को फेस कर रहे हैं, तो ये क्या है ये ततपड़ता के नियम का उदारन है, दूसरा है अभ्यास का नियम, अभ्यास का नियम क्या है, जब हम छोटे थे तो हम लोग को टीचर क्या सिखाते थे, मैथ में जैसे स सिखाए तो क्या होता है additional make subtraction में थोड़ा सा mistake होता है फर्स टाइम ज्यादा होता है second जब बनाए तो उसे थोड़ा कम हुआ फर्र्ड टाइम उसे कम हुआ तो हम जो बार बार अभ्यास कर रहे हैं वह क्या हो रहा है धीये धीये हमारा घटा जा है चीक है जो हमारा और टूटी है जो हमारा ग लटियां हैं वह धीरे धीरे घंटा जा रहा है इसलिए यह क्या है अभ्यास का नियम है तो यह था हमारा ठॉंड डैकर सीखने का सिद्धान्त शीख्या जो लोग अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किये हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए और अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए थैंक यू